दोस्तों आज बात होगी Stock Specific, SRF और Sun Pharma की Support और Resistance की Reliance और HDFC Bank की Weekend पर आपने वीडियो देखी ली होगी नहीं देखी तो चैनल पर Recent Playlist में, Recent वीडियो में आपको मिल जाएंगी इसके इलावा WhatsApp की सब्सक्रिप्शन पर एक Update और भी बहुत कुछ नमस्कास, सलाम सब्सक्रियाकाल, मेरे नाम है इशान, स्वागत थापका मेरे YouTube चैनल पर लेकर आए हूँ आपके लिए हर रोज की तरह Daily Stock Market का शोओ इस शोओ में हम आज की Closing का लानवरे Trading Session, Stock Specific में Reviews और भी बहुत बाते करते हैं आपके स्क्रीन पर सबसे पहले शुरुबात करेंगे इंडेन डायसे की Closing से अब इस सिचुएशन में Overall सारी Market Negative आपको कुछ Points के लिए Index में Trading मिल रही है और Technically Sound Trading मिल रही है वो एक अलग बात है बट Stock Specific Action बरपूर है और Stock Specific Action में भी आपको एक Clear Momentum throughout the day मिल रहा है Reversals या Overall Spikes उन Stocks में नहीं मिल रही है Majority तोर पर अगर आपके Technical Strong है इसी परकार के कई Strong Stocks की बात करेंगे Top Gainers में Top Gainers की List आपके स्क्रीन पर Crazal, Superajit Engineering, Nesco, Heritage Food, Alliance Capital, Alliance Infra, Thomas Cook, Zee, Hindustans, Copper, ITI, Timken India, Tata Chemicals, Berger Paint, Bajaj Holding, K.E.I. Industry, The Indian Hotel ये सभी Stocks अब इन पूरी लिस्ट में ये हैं तो सभी Positive Stocks बट कुछ Particular Stocks के बारे में ही बात करना चाहूँगा एक Berger Paint, Berger Paint मैंने आपको Last Livestream में भी या Overall आज Promotion के तोर पर Telegram चैनल पर भी या मेरे WhatsApp ग्रूप पर मैंने और पांसो के आजपस इसकी Call या इसके बारे में डिसकस किया हुआ है आज Stock Top Gainers में है और एक Momentum में है बट एक चीज़ और एड कर लीजिए Stock अभी भी Positive Momentum में है और वही बात आप कितनी जल्दी एक Stock में राइड कर रहे हो वो भी Important हो जाता है ऐसी Market में बट अगर एक Stock Strong है तो आप उस Stock के उपर कभी भी राइड कर सकते हो बर्जर पेंट और इसके इलावा एक और Paint Stock मैंने Members को या WhatsApp ग्रूप पर या शायद दोनों जगा पर एक डिसकस किया हुआ है वो भी साथ में Strong है तो इन Stocks को ये बर्जर पेंट की Theme को लेकर आप सभी Paint Sector के Stocks को देख सकते हो आपको Definitely Top 3 Stocks में Momentum देख जाएगा अब इसके इलावा Indian Hotel अब Indian Hotel इस लिस्ट में आ रहा है बहुत जादी बड़ी Moment नहीं है बट Indian Hotel मैंने Last 2 देली Intraday वीडियो पे डिसकस किया था और आज भी कर रहा हूँ Indian Hotel अपनी Lower End of the Range में है अगर आप Positional Buy करकर Hold करने के कपस्टी रखते हो और क्योंकि आपके पास एक Exit Plan है एक Stop Loss is intact है आप Definitely in Stocks पर या As A Stocks पर Ride कर सकते हो Indian Hotel repeat कर रहा हूँ दो बार हो चुका है लगाता है डेली Intraday वीडियो शो पे इसके वारे में डिसकस कर रहा हूँ वाट वही बात किसी एक दिन S.T. Spike आएगी जब यह Stock डेड़ सो के Levels को Cross कर जाएगा और फिर हमें लगेगा कि शायद यही Bottom था अब repeat कर रहा हूँ यही Bottom था तब हम कह सकते हैं आज नहीं कह सकते हैं बट इस वक्त Stock अपनी Lower End पर है यह मैं आपको repeat करकर बोल सकता हूँ इसके इलावा Top Games में कोई ऐसा Stock नहीं है जिसके वारे में डिसकस करना जाऊँगा आपकी अगर कोई Stock की फरमाईश होती है या आप किसी Stock के वारे में जाना जाते हैं नीचे Comment section में जुरू में दिजिए अगर possible हूँ तो साथ की साथ reply कर देता हूँ या overall reply करने की पूरी सकते हैं तब आपको टेक्निकल लेवल से लेकर सारी जानकारी मिलती है अब बात करेंगे लूजर्स की टॉप लूजर्स की लिस्ट आपके स्क्रीन पर डिश मैं लक्स इंडस्ट्रेस, रिलाइंस कम्मुनिकेशन, येस बैंक, दीवान आॉसिंग, करूर वैसिया बैंक, LSE अब इस पूरी लिस्ट में एक जैन इरिगेशन देख रहा है अब जैन इरिगेशन के ऊपर बस यही कहना चाहूंगा कि बहुत सालों के बाद और मैं रिपीट कर रहा हूं जो लोग नहीं हैं वो ने शायद ये सुनकर आश्चरे होगा बहुत सालों के बाद शायद हमारी हिस्टरी में कोई एक ऐसा बजट होने जा रहा है तकरीबन 10-15 सालों से ये पर्टिकुलर स्टॉक जैन इरिगेशन हर बार बजट से पहले आपको मल्टी बैगर काटेगरी में परोस कर दिया जाता था मैं रिपीट कर रहा हूं ये सुनकर आपको शायद हरानगी होगी जो पहली बार ऐसा होगा कि हम बजट में जाने की कुशिश करेंगे या बजट में जाएंगे बिना जाने इरिगेशन की बस के साथ बट खेर टॉप लूजर्स में Yes Bank पी आ रहा है Yes Bank की ओपर अभी वी कोईरीज आ रही है Yes Bank की ओपर News का मौल भी है बट मेरा कहना वही Yes Bank Technical को ही वीडियो में ही आपको मेरा overall guess bank की उपर view भी मिल जाएगा जब तक ranges, जब तक support, resistance जब तक overall पूरा scenario वैसा ही play out होता है, तब तक change of view मेरा नहीं होता, तो उस वीडियो को ज़रूर देख लीजे, आपको recent channel पे recent videos में मिल जाएगा और मुझे नहीं लगता उसमें मैंने किसी भी query को छोड़ा है, उस वीडियो पे investors, positional players, traders सब को tackle किया गया है, level wise tackle किया गया है, और ranges के साथ support resistance सब कुछ बताया गया है इसके लावब भी query होगी, नीचे comment section में mention कर सकते हो, हम रोक करते हैं सीधा SRF की support resistance level का, क्योंकि stock specific आज ये stock चुना गया है, आपके screen पर stock specific SRF का stock आ रहा है अब दो दिन चीज़ें इसके बारे में बताना चाहूँगा, एक, भ्यंकर positive या positive momentum ही stock है, इसकी चर्चा मैं recent daily videos में करता रहा हूँ क्यों? क्योंकि ये stock 52 week high में continuously आता जा रहा है, पिछले कुछ दिनों से, इसके इलावा traders के लिए या overall positional play भी मैंने overall सारा scenario उसके उपर बताया हुआ है आज फिर इस list में आएगा 52 week high value list में तो उससे पहले ही SRF के regarding support and resistance में आपको बता रहा हूँ ध्यान रिखिए, ये support and resistance daily levels पर calculate किये जाते हैं और accordingly आप उन पर रवेड़ कर सकते हैं अपने technical parameter के हिसाब से बात कर रहे हैं 52 week high stocks की सबसे पहले 52 week high stocks की list आपके screen पर अब इस पूरी list में brands या strong stocks देखिया कितने हैं भरे पड़ेंगे, इसलिए कहता हूँ strong stocks या brands के उपर ही अपनी concentration रखो फिलाल के तौर पर SRF की अलड़ी discuss कर चुका हूँ SRF repeat तौर पर इस list में continuously आ रहा है इसके लाव है नवीन, नवीन के बारे में भी previously बहुत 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 बता चुका हूँ मैंने recently भी बताया था, आपको live streams में भी बताया था members को या WhatsApp group पर already positional play इसके साथ MGL दिया हुआ है जो लोग राइड करना चाहते है patients के साथ, इन stocks पर नज़र रख सकते हैं इसके लावर Relaxo इस list में आ रहा है ध्याम रखिये और रास्टे में ये भी कहा था कि बाटा जैसे stocks शाहिए top heavy हो रहे हैं बाट Relaxo ने उस तरह से perform नहीं किया है previously जिस तरह से बाटा stocks नहीं किया है या बाटा नहीं किया है तो Relaxo पर special नज़र रखो इस list में आने का मतलब positive momentum अब केवल entry की वेट करो या आपने technicals को strong करकर stop loss के साथ रखो अपने आपको stock के उपर ride करने में जो मज़ा आ सकता है अगर momentum पकड़ा गया तो वो बहुत अच्छा रहेगा तो मेरी तरह से Relaxo को एक special fake के तरह देखो और अगर आपके technicals ट्रॉंग्स हैं या आपको technicals आते हैं definitely Relaxo पर नज़र बना के रख सकते हो SRF के साथ इसके लिए अब बात करेंगे 52 week global stocks की 52 week low stocks आपके screen की list पर Dishman, GNFC, Prism Sement, Indian Bank, Reliance Home Finance अब इस पूरी list में सारे गंदे stocks especially अगर वो इस list में आ रहे हैं तो momentum wise bad अब GNFC के बारे में और GSFC के बारे में मैंने बहुत पहले to be exact कुछ हफते कुछ महीने पहले discuss जरूर किया था और specifically साथ में बताया था कि ये दोनों stocks में potential या overall underneath value है but आपको वो underneath value वो fundamental story के उपर नहीं जाना आपको जाना है technicals क्या कह रहे हैं उस वक्त भी शायद या तो ये किसी losers के list में था या 52 week globally list में था और उस वक्त मैंने specifically underline करकर बताया था आज भी बता रहा हूँ अगर कोई stock in list में आता है दूर रहो और उसे add करने की गलती मत करना अगर कोई 10 में से एक stock 52 week low बनाकर अचानक से reverse कर जाता है और वो एक exceptional case हो सकता है बट उसको देखकर ये मत सोचों की 52 week low का मतलब buying opportunity कुछ लोग कुछ नए लोग ये सोचते है 52 week low का मतलब buying opportunity और 52 week high का मतलब selling opportunity जबकि ये completely reverse है और इसका कोई parameter ऐसा नहीं होता तो ध्यान रखिए खैर, last button और the least बात कर रहे है Sun Pharma support or resistance की क्योंकि stock specific चुना गया है आपके screen पर support or resistance इस stock के आ रहे है अब इसके साथ ही बता दू pharma sector positive में है या pharma sector में हमारी कुछ picks और ये मैंने discuss की हुई है Sun Pharma आपको देख रहा है negative बट इनी resistance के ऊपर buying opportunity बन जाएंगी तो इसे आप दो तरीके से play कर सकते हो एक stock negative momentum में है कोई शक नहीं इसे हमने कुछ दिन पहले short भी गया था उसके मैंने screen shot telegram channel पर भी बताया था दिखाया था promotion के तोर पर obviously but stock की में underneath value definitely है अब दो तरीके से play करो अगर आप internet trading करना जाते हो support or resistance selling के लिए opportunity यूज़ कर सकते हो या any support or resistance का reference लेकर आप wait करो कि breakout आ रहा है या नहीं आ रहा है क्योंकि ये stock heavily shorted है ये stock heavily discussed है और कोई भी moment 4500 के पार या कोई भी moment अपनी resistance को cross करने का मतलब होगा shortest भी इसके उपर अपनी grip चोड़ेंगे और stock positive momentum में आ जाएगा तो इस चीज़ को अमेशा ध्यान रकिए इसके लावा करिए वही जो आपको suit करता है करिए वही जो आप करना चाहते है मेरी तरफ से एक के वहली information है किसी प्रकार की bank selling recommendation नहीं है अब इसके इलावा WhatsApp के उपर जो subscription based मैंने आपको बताया था एक update इस 31 December तक यानि कि इस साल तक WhatsApp subscription की intake इस current price पर जो कि है 6500 6 months की subscription के लिए ये open रहेगा 1st of January 2020 से ये subscription बढ़ जाएगी और जो भी intake करवाना चाहते हैं जो भी WhatsApp subscription जोईन करना चाहते हैं वो link मिलेगा आपको description में रीड करकर मुझे confirm कर दीजिए ट्विटर पर और जोईन कर सकते हैं WhatsApp subscription को 6 months की subscription है इसके बाद फीस हो जाएगी revised तो जो लोग interested है recent times में जोईन करना चाहते हैं इसके इलावा telegram channel जोईन कर सकते हो मुझे ट्विटर पर जोईन कर सकते हो और अपना comment नीचे comment section में डाल सकते हो वीडियो को like करना मत भूलिए चैनल को subscribe करके नोडिफिकेशन पर आइकन जुरू दबाद दीजिए और हमेशा इस चैनल पर आज़े टीम पाटिस्पेड कीजिए अज़ा नमबर नहीं धरन्यवाद